श्याम शपनों में आता क्यों नहीं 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 प्यार सूरत दिंखाता, क्यों नहीं शाम सब्सक्राथा क्यों नहीं शाम सब्सक्राथा झाल झाल क्र भब बंदे कर देते हैं मेरे नेमे सूरत शाब थी मुझे दिल से लगाता क्यों तरही आप सक्जों पे आता क्यों तरही हो शाब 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 थी आता क्यों तरही आता लाज़े शदियों से भड़ती राहों दल दल पे शदियों से भड़ती राहों दल दल पे मुझे धर पर मुला यो नही हो साम सफवे दो में आता यो नही हो साम सफवे दो में आता यो नही यो नहीं यही हो साम सफवे तेरे प्यारे कादा आगल हूँ तेरे प्यारे कादा आगल हूँ पुरा बागल गरार आगल तो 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 झाल झाल आपके इधर का शुरुने का भाव बड़ा अच्छा है और जब शे आपके शेत्र में आई हैं हम तब शे अपने इधर का जाने का मनी यह नहीं करता है इतना अच्छा भाव है कम लोग वैशे भी हैं लेकिन मन बहुत अच्छा है यह हमें बहुत अच्छा लगा और इसी प्रकार धर्म से जुड़े रहे हैं इसी प्रकार भक्ती से जुड़े रहे हैं और इंशान तो दुनिया में आया है एक दिन उसे जाना भी पड़ेगा लेकिन हमें कर्म ऐसा करना जाहिए कि हमें दुनिया के लोग याद करें क्योंकि वश्टु की कीमत खरीदने से पहले की जाती है और इंसान की कीमत उसके जाने के बाद की जाती है तो कर्मों की अनुशार हमारी पहचान बनती है कर्मों की अनुशार ही हमारी इज्जत होती है यैसा कर्म करोगे वैसा ही समाद हमें सम्मान देगा इसलिए कर्म अच्छे कर दे रही जो हमारे मरने के बाद भी संसार के लोग हमें याद करेंगे मनिश्विन की सोचिकाल जब आएगा और रेमत वाली मूढ शंग क्या जाएगा क्या हूँ सुख जो पाता रहा सदा जग में उशे आखिर में दुख उठाना पड़ेगा पश्टाया नहीं जो गभी बी उशे अंत समय में पश्टाना पड़ेगा कोई भी फूल बाग में एजा घिला नहीं जिसे खिल करके मुर्जाना ना पड़ा और बिधिका ये अदल विधान रहा जिशे आना पड़ा उशे जाना पड़ा मन युष दिन की शोजिकाल जब आएगा रेमत वाले मूढ शंग का जाओगा मन युष दिन की शोजिकाल जब आएगा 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 इसलिए भक्ती से जड़े रहे